तो देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर 22 में क्या कहा गया है, if P Q is a tangent to the circle, ये पी है, ये पॉइंट क्यू है, ये सर्कल का सेंटर ओ है, ये पी क्यू टेंजेंट है और अपने को क्या क्या गिवन है, ओ से लेके पी, यानी कि ये वाली लेंथ अपने को कितनी दे रखी है 13, ओ से लेके क्यू यानी कि सर्कल की रेडियस अपने को निकालनी क्या है पी क्यू। तो बहुत आसान है ये तो, ये रेडियस है और ये टेंजेंट है, तो बच्चों ये एंगल कितना हो गया 90 डिग्री, 90 डिग्री हो गया तो हाइपोटेन्यूज कौन सा होगा 13, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, 13 का square equal to 5 square plus x square, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से आसानी से आप निकाल लोगे कितनी आ जाएगी 12 सेंटीमीटर। ये इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 23 में देखो, ये एक पॉइंट ए है, ये पॉइंट टी है, ये सर्कल का सेंटर ओ है, आपको सब कुछ गिवन है कि ये एंगल 30 डिग्री दे रखा है, ये साइड 4 सेंटीमीटर दे रखी है और 80 निकालनी है, 80 मतलब ये वाली लेंथ निकालनी है आपको कितनी एक्स, और ये ओ टी है। तो देखो अगर आपको ऐसे समझ नहीं आता ना इस ट्रायंगल के अंदर कैसे निकाले, तो आप एक नई ट्रायंगल बना दिया करो अपनी तरफ से, बट इस ट्रायंगल के जो वर्टिसेस होंगे ना उसको वही नाम दोगे जो इसके अंदर दे रखे हैं। जैसे 90 डिग्री बताओ आप मेरे को कहाँ पे बना हुआ है, ये रेडियस है और ये टेंजेंट है, रेडियस और टेंजेंट के बीच का एंगल क्या होता है 90 डिग्री होता है, तो ए इसको नाम देंगे क्योंकि मैंने ये 90 बनाया है। अच्छा टी पे 30 बना हुआ है तो मैं टी इसको नाम दे देता हूँ ताकि ये 30 हो सके। तो फिर तीसरा वर्टेक्स क्या बच गया अपना, ये वाला, यानी कि ओ बच गया। अब ओ टी फोर है तो देखो ओ टी फोर सेंटीमीटर यही होगी। अब ए टी निकालनी है, ए टी निकालनी है तो मैंने इसको क्या माना था एक्स। अब इस ट्रायंगल के अंदर आप मेरे को बता दो ये बेस है और ये हाइपोटेन्यूज है, तो मैं लगा दूं base upon hypotenuse, base upon hypotenuse का फॉर्मूला बच्चों क्या होता है कोस थीटा होता है ना, यानी कि कोस 30, और कोस 30 की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके टू एक्स क्या आ गया आपका फोर रूट थ्री, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू रूट थ्री, और एक्स ही अपने को निकालना था। देखो अलग से आप ट्रायंगल बना के इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से सोल्व कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 24 देखो ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें एक यहाँ पे कोमा लगा लो। इसमें क्या कहा गया है, P Q is a tangent to the circle with centre O, यानी कि एक सर्कल बनाओ, जैसे आप सर्कल के अंदर डायग्राम बनाओगे ना आधा क्वेश्चन आपका सोल्व हो जाएगा, देखना आपको समझ आ जाता है बिल्कुल आसानी से। ये ओ सेंटर है, पी क्यू इसकी क्या है बच्चों टेंजेंट है, पी से लेके एक टेंजेंट ड्रॉ की गई है जो सर्कल को टच करती है जाके क्यू पे, और आपको क्या कहता है the radius of the circle, मतलब ये पूछी गई है the radius of the circle if P O is equal to 5, तो पी से लेके ओ ये जो लेंथ है ना बच्चों ये कितनी है 5, और पी क्यू कितनी है 4, और आपसे क्या पूछी गई है रेडियस, रेडियस तीसरी साइड रहेगी, ये हमारे को निकालनी है। अच्छा ये रेडियस है तो आप मेरे को बताओ ये 90 डिग्री का एंगल हो गया, और इस रेडियस को क्या मान लो आप एक्स मान लो, तो आप खुद ही बता दो आप मेरे को कि इस राइट ट्रायंगल के अंदर ये क्या है हाइपोटेन्यूज है, 90 के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज होती है, तो हाइपोटेन्यूज का square equal to 4 square plus x square, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई 3, तो रेडियस कितनी आ गई सर्कल की 3 सेंटीमीटर आ गई। ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है। The radii of two concentric circles, concentric circle बच्चों क्या होते हैं जो दोनों एक दूसरे के अंदर लाई करते हैं, ऐसे बना लेते हैं।
ये दो सर्कल हो गए, उनकी रेडियाई एक की फाइव है और एक की थर्टीन है। आपने को लेंथ बतानी है उस कॉर्ड की जो एक सर्कल की टेंजेंट है और दूसरे सर्कल को क्या करती है, दूसरे की कॉर्ड है और एक की क्या है, टेंजेंट है। मतलब कि मैंने आपको बता रखा है ये डायग्राम ऐसा बनता है। तो ये ए बी अपने को बतानी है, ये एम है। आप मेरे को बताओ ये अगर सेंटर है दोनों सर्कल्स का तो ये जो रेडियस है ये कौन से सर्कल की रेडियस आपको लग रही है, छोटे वाले सर्कल की लग रही है ना, और छोटे वाले सर्कल की रेडियस कितनी है, फाइव। अच्छा ये बता दो सेंटर से बड़े सर्कल के ऊपर जो ये ए पॉइंट है इसको मैं ज्वाइन कर दूंगा तो ये बड़े सर्कल की रेडियस बन जाएगी। ये कितनी दे रखी है अपने को, थर्टीन, और ये एंगल नाइन्टी है ही। तो आप बताओ अगर इसको मैं एक्स मानता हूँ तो पाइथागोरस थ्योरम लगा के एक्स निकाल लोगे ना, थर्टीन का स्क्वायर इक्वल टू एक्स का स्क्वायर प्लस फाइव स्क्वायर। आपको बहुत आसानी से निकालना आता है। एक्स वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, ट्वेल्व। बट हमारे से क्या पूछी गई है, उस कॉर्ड की लेंथ यानी कि ए बी की लेंथ पूछी गई अपने से, पूरी कॉर्ड की लेंथ। तो ए बी क्या हो जाएगी, इस एक्स का ट्वाइस हो जाएगी ना, क्योंकि ये अगर एक्स है तो ये भी बच्चों कितना होता है एक्स, तो ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा अपना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखो, ये भी आसान क्वेश्चन है। From a point Q the length of tangent to a circle is twenty four. तो जैसा कहा गया ना आप वैसा डायग्राम बनाओ। फ्रॉम ए पॉइंट, फ्रॉम का मतलब पॉइंट कहाँ होना चाहिए, फिर बाहर होना चाहिए। इस पॉइंट क्यू से हमने इस सर्कल के ऊपर बच्चों एक टेंजेंट ड्रॉ करी है जिसकी लेंथ कितनी है, लेंथ ऑफ टेंजेंट कितनी है ट्वेंटी फोर, ये अपने को गिवन है। And the distance of Q from the centre, यानी कि ये क्यू है और ये सेंटर बोल दो, तो क्यू की सेंटर से डिस्टेंस बच्चों कितनी दे रखी है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर दे रखी है। The radius of the circle हमारे को निकालने क्या है बोलो, रेडियस ये यहाँ पे अगर टच कर दी है तो इसको क्या बोलेंगे हम, रेडियस बोलेंगे, इसको बोल देते हैं पी। तो रेडियस को फिर से आप क्या मान लो, एक्स मान लो। ये एंगल नाइन्टी डिग्री का होता है। फिर से वही बात बार बार आपको एक ही तरह का क्वेश्चन करवा रहा हूँ। तो इस हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर किसके इक्वल होगा, twenty four square plus x square, ये होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, ये होता है five seventy six plus x square. तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, फोर्टी नाइन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन, सेवन सेंटीमीटर इस क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ये भी आसान क्वेश्चन है। इसमें क्या एक फिगर आपको गिवन है, ये ए से लेके बी एक क्या है, कॉर्ड है, और ये पॉइंट सी है सर्कल के ऊपर। ये ए सी आपको क्या दे रखा है बच्चों, डायमीटर दे रखा है। ध्यान से समझना, ए सी क्या है, डायमीटर है। तो जब भी डायमीटर गिवन हो ना तो आप याद रखना एक एंगल हमेशा क्या बनेगा, angle in a semi circle कितना होता है, नाइन्टी डिग्री का। मैं इस डायग्राम को देखो आपको दोबारा बना के दिखाता हूँ क्लियर। ये ऐसा डायग्राम है, एक सर्कल है, ये क्या है, एक कॉर्ड ए से लेके बी, और ये जो एसी है ना ये डायमीटर है, क्योंकि ये क्या है बच्चों, सेंटर लिखा हुआ है इसके अंदर, पढ़ लो आप। और ये एंगल कितना दे रखा है अपने को, ये छोटा एंगल अपने को दे रखा है फिफ्टी फाइव डिग्री, और यहाँ पे ए के ऊपर एक टेंजेंट ड्रॉ की गई है सर्कल की, ये वाली, टेंजेंट ड्रॉ कर दी और ये पॉइंट को क्या नाम दे दिया इन्होंने, टी। अब देखो ध्यान से, सारा कुछ दे रखा है, A C B fifty five, A T is a tangent है, बी ए टी बताना है, बी ए टी का मतलब बी ए टी यानी कि आपको ये वाला एंगल निकालना है बच्चों, एंगल वन की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी, ये वाला एंगल की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। क्या होगा देखो ध्यान से, अगर ये 55 है और ये तो बच्चों 90 है ही, ये कितना डिग्री होता है, 90 डिग्री। क्यों होता है ये 90 degree? Angle in a semi circle, यानी कि ये ए सी क्या है, एक डायमीटर है, angle in a semi circle. क्योंकि अगर ये बात आप नहीं कैच कर पाए पेपर के अंदर, आपके दिमाग में स्ट्राइक नहीं करेगी, तो फिर ये क्वेश्चन सोल्व नहीं होगा, ठीक है। Angle in a semi circle 90 हो गया, तो ये 90 है बच्चों, ये 55 है, तो आप मेरे को बता दो ये छोटे वाला एंगल कितना हो गया। सिर्फ मैं बात कर रहा हूँ किसकी, मैं आपको इस डायग्राम में दिखाता हूँ, मैं इसकी बात कर रहा हूँ एंगल टू की। तो एंगल टू मेरे को बता सकते हो कि आप इस ट्रायंगल के अंदर एंगल टू, तीनों एंगल का सम 180 होता है, इसमें से एक 90 ये है, एक 55 क्वेश्चन में दे रखा है, तो ये एंगल कितना हो गया अपना 35 हो गया, एंगल टू 35 हो गया। अब आप मेरे को बताओ एंगल वन और टू पूरा कितना होता है, 90 डिग्री होता है ना, angle one plus two ninety degree होता है। क्यों होता है ये 90 डिग्री? क्योंकि देखो ये अगर सेंटर है तो ये क्या होगी, ये रेडियस होगी, ये रेडियस होगी और ये क्या होगी बच्चों, टेंजेंट। और रेडियस और टेंजेंट आपस में क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है, तो इसलिए ये पूरा एंगल कितना बन गया 90। अब मुझे निकालना क्या है, एंगल वन, तो 90 में से मैं एंगल टू माइनस कर दूं और एंगल टू मैंने ऊपर से कितना निकाला है बोलो 35, तो एंगल वन कितना आ गया 55 डिग्री आ गया। देखो बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, सिर्फ मैंने क्या प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूँ मैं बार बार से, सेमी सर्कल के अंदर बनने वाला एंगल 90 डिग्री का होता है और टेंजेंट और रेडियस आपस में कितनी डिग्री का एंगल बनाती है बच्चों, 90 डिग्री का एंगल बनाती है। ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन देखो, इसके अंदर बस एक थ्योरम लगने वाली है, उस थ्योरम के ऊपर ये बेस्ड क्वेश्चन है। मैं ये थ्योरम यहाँ पे आपको एक बार समझा देता हूँ, ये वाली थ्योरम, इस थ्योरम को आप नोट कर लेना। मान लो एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल है बच्चों जो इस सर्कल को बाहर से इस सर्कल की चारों साइड को टच करता है। मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, एक सर्कल बना देता हूँ मैं, और एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल आप ड्रॉ करो जो इस सर्कल की चारों सर्कल को बाहर से टच करता है, मतलब सर्कल की बाउंड्री को टच करता हुआ एक क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर लो। ये मैंने पर्पल कलर में जो क्वाड्रिलेटरल बनाया ना, ये सर्कल को क्या कर रहा है, टच कर रहा है, इसका नाम दे दिया मैंने ए बी सी डी। तो थ्योरम ये होती है कि सर इस क्वाड्रिलेटरल की जो अपोजिट साइड है ना, ये मान लो इसका सेंटर है ओ, अपोजिट साइड मतलब एक ए बी और एक सी डी। अगर आप इनको सेंटर से ज्वाइन कर दोगे ए को और बी को, और यहाँ से बच्चों सी को और डी को, तो ये जो दोनों एंगल बनेंगे एंगल वन और एंगल टू, इन दोनों का सम बच्चों कितना होता है, ये इक्वल नहीं होते, इनका सम कितना होता है 180 होता है। तो प्रॉपर्टी मैं लिख देता हूँ एक बार थ्योरम, ये अपनी नोटबुक में आप नोट कर लेना। थ्योरम, इफ एक क्वाड्रिलेटरल ABCD circumscribes, circumscribe का मतलब क्वाड्रिलेटरल कहाँ बना हुआ है, बाहर बना हुआ है सर्कल के, a circle Circumscribes a circle then angle one plus angle two कितना होगा? 180 डिग्री होगा। यानी कि जो इसकी अपोजिट साइड्स होती है ना, अपोजिट साइड्स वो सेंटर के ऊपर कितने एंगल बनाती है? नाइन, वन एटी डिग्री। यानी कि opposite sides make supplementary angle. Supplementary angle का मतलब क्या होता है? जिन दो एंगल का सम 180 होता है उनको क्या बोलते हैं? सप्लीमेंट्री एंगल बोलते हैं। Opposite sides make supplementary angles at the centre. Centre के ऊपर इस क्वाड्रिलेटरल की अपोजिट साइड सप्लीमेंट्री एंगल बनाएगी। तो बस इसी छोटी सी थ्योरम का यूज मैं यहाँ पे करूंगा। ये एंगल आपको क्या दे रखा है? ए ओ बी 125 दे रखा है और आपसे पूछा क्या गया है? सी ओ डी, यानी कि ये एंगल पूछा गया है। तो मैंने आपको बताया था अभी इन दोनों का सम बच्चों कितना होता है? 180। तो ये कितना हो जाएगा? 180 में से 125 माइनस कर दो, यानी कि 55, 55 डिग्री इस क्वेश्चन का आंसर है। तो सिर्फ और सिर्फ ये एक थ्योरम है कि ये अगर एक क्वाड्रिलेटरल पूरे सर्कल, सर्कल को टच करती है, क्वाड्रिलेटरल की चारों साइड सर्कल को टच करती है, तो इसकी जो अपोजिट साइड होती है वो सेंटर पे कैसे एंगल बनाती है? सप्लीमेंट्री एंगल। जिन दो एंगल का सम कितना होता है बच्चों? 180 डिग्री होता है। तो ये हमारा क्वेश्चन खत्म हो गया। क्वेश्चन नंबर 29, ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। मैं आपको दो तीन क्वेश्चन ऐसे करवा चुका हूँ पहले भी। इस फिगर में पी ए और पी बी दो टेंजेंट है और सेंटर ओ है, ए पी बी 50 है, यानी ए पी बी ये एंगल कितना है बच्चों? 50। और एंगल ओ ए बी, देखो ओ ए बी यानी कि छोटे वाला एंगल आपको बताना है, ये छोटे वाला एंगल बताना है। मैं डायग्राम एक बार आपको दोबारा बना के समझा देता हूँ थोड़ा बड़ा साइज में। और ये थ्योरम तो आपको डायरेक्ट याद ही होनी चाहिए। ये सेंटर है, ऐसे मैं डायग्राम बना देता हूँ। ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी और ये पॉइंट है पी। ये एंगल आपको कितना गिवन है बच्चों? 50 डिग्री दे रखा है और आपको निकालना क्या है? Angle O A B, O A B यानी कि एंगल 1 आपको निकालना है, ठीक है, निकाल देंगे एंगल 1। तो आप मेरे को बताओ अगर ये 50 है तो बच्चों ये कितना हो गया? अगर ये 50 है तो मैंने काफ़ी बार आपको बताया ना, ये एंगल कितना हो जाएगा? 180 में से 50 माइनस कर दो, यानी कि 130 हो गया। हो गया ये 130, क्योंकि अपोजिट इन दोनों एंगल का सम क्या होता है? 180 होता है ना। अब ये 130 अगर आ गया, अब आप मेरे को बताओ क्या ये एंगल और ये एंगल दोनों इक्वल होते हैं क्या? क्योंकि ये और ये साइड इक्वल होती है ना इस एंगल की, दोनों रेडियस है। ओ ए और ओ बी बच्चों इक्वल होती है। क्यों इक्वल है? क्योंकि ये एक ही सर्कल की तो रेडियस दिख रही है आपको। इसका मतलब इनके अपोजिट वाले एंगल भी क्या होंगे? इक्वल। अब आप मेरे को बताओ अगर ये एंगल 130 है तो फिर इन 1 और 2 का सम कितना बच गया? 1 प्लस 2 का सम कितना बच गया? 50 बच गया, क्योंकि 180 टोटल होता है ट्रायंगल में, है ना। तो एंगल 1 कितना बच गया? इस 50 को 2 से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, आंसर कितना आ जाएगा? 25। और याद करो मैंने आपको क्लास में डायरेक्ट भी बताया था कि इस थ्योरम को याद कर लो कि ये जो छोटा एंगल होता है ना, ये वाला छोटा एंगल, ये इस वाले एंगल का क्या होता है, हमेशा ही हाफ होता है। तो आप डायरेक्ट पेपर के अंदर ये कभी क्वेश्चन आ जाए तो आप लिख देना एंगल 1 जो है ना, ये जो भी एंगल आपको दे रखा है 50, इसका हाफ कर देना, आंसर आपका आ जाएगा। इतना कुछ आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये तो मैंने आपको प्रूफ बताया कि ऐसा क्यों होता है।
अब इस क्वेश्चन में देखो, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें क्या कहता है, एक राइट ट्रायंगल है A B C, right angle किस पे है, बी पे, यानी कि बी के ऊपर 90 डिग्री का एंगल बना हुआ है, बना देते हैं हम। बी के ऊपर बच्चों 90 डिग्री का एंगल बना हुआ है, तो इसको ए सी मान लो। और बी सी साइड कितनी है, 15, ये 15 है, और ए बी कितनी है बच्चों, 8, ए बी 8 है। तो पहले तो आप मेरे को ये बता दो, क्या आप तीसरी साइड इसकी निकाल सकते हो क्या, ये एक्स निकाल लें एक बार, x square equal to fifteen square plus eight square, यानी कि 289 हो जाएगा। 289 किसका स्क्वायर होता है, 17 का होता है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 17। थर्ड साइड तो मैंने निकाल ली, इसकी कितनी आ गई बच्चों, 17 आ गई। अब क्या कहा गया है क्वेश्चन में, a circle is inscribed in this triangle A B C. Inscribe का मतलब एक सर्कल इसके अंदर बना हुआ है, अंदर बनने का मतलब होता है बच्चों कि वो सर्कल इसकी तीनों साइड को क्या करेगा, टच करेगा। इनस्क्राइब का मतलब होता है अंदर से तीनों साइड को क्या कर रहा है, ये टच कर रहा है। ये वाला ग्रीन सर्कल है, तो रेडियस बतानी है इस सर्कल की। अच्छा, सर्कल इस ट्रायंगल के अंदर बना हुआ है, तो इस सर्कल का नाम क्या होता है, इन सर्कल। और इन सर्कल की जो रेडियस होती है बच्चों, इन सर्कल की जो ये रेडियस है, इसको हम क्या बोलते हैं, इन रेडियस बोलते हैं। और आप याद करो, मैंने आपको ट्रायंगल वाले चैप्टर के अंदर इन रेडियस का फॉर्मूला करवाया था। क्या होता है, डेल्टा बाई एस। किसी भी ट्रायंगल की अगर आपको इन रेडियस निकालनी हो तो फॉर्मूला क्या होता है, delta by S, where delta क्या होता है इस ट्रायंगल का एरिया, और एस क्या होता है बच्चों, सेमी पेरीमीटर। एस को क्या बोलते हैं, सेमी पेरीमीटर। सेमी पेरीमीटर का मतलब पेरीमीटर का हाफ, सेमी पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, पेरीमीटर का हाफ। तो डेल्टा क्या होगा बोलो, एरिया। और राइट ट्रायंगल का एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, half into base into height, यानी कि 60। और सेमी पेरीमीटर का मतलब क्या होता है, तीनों साइड का सम तो पेरीमीटर होता है, और उसका हाफ कर दोगे तो क्या हो जाएगा, सेमी पेरीमीटर हो जाएगा। तो कितना आ गया ये 20। सो इन रेडियस are कितनी आ गई बच्चों, डेल्टा ओवर एस, यानी कि 3 सेंटीमीटर। 3 सेंटीमीटर इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर है। तो ये इन रेडियस का डायरेक्ट आप फॉर्मूला याद रखोगे, इन रेडियस और सरकम रेडियस अगर पूछ ले, एक सर्कल अगर इसके बाहर बना हुआ है ट्रायंगल के, तो मैंने आपको सरकम रेडियस का क्या फॉर्मूला बताया हुआ है, A B C upon four delta. ये बार बार फॉर्मूले आप लिख के देखो, आपको याद हो जाएंगे सब कुछ। इस क्वेश्चन में पढ़ो, बहुत आसान क्वेश्चन है ये तो। ये साइड, ये क्या है, ए है, ये बच्चों बी पॉइंट है, ये पी है, ये सर्कल का सेंटर ओ है। पी ए एक टेंजेंट आपको दे रखी है, रेडियस 6 दे रखी है। रेडियस का मतलब कौन सा हो गया बोलो, ओ से लेके ए 6 होगी, और पी ए 8 दे रखी है, ये पी ए 8 है, मैं बना देता हूँ। ये एंगल कितना होगा, 90 डिग्री का होगा, समझ गए आप। Then the length P B, ध्यान से देखना, पी से लेके बी पूरी लेंथ निकालनी है आपको, पी से लेके बी यानी कि, अच्छा ये बताओ ये कितनी होगी, ये रेडियस ही तो है, अगर ये बच्चों 6 है तो ये भी कितनी होगी, 6। आप पहले ना इस ट्रायंगल के अंदर ओपी निकाल लो, इस रेड वाली ट्रायंगल के अंदर क्या आप मेरे को बताओ ये ओपी लेंथ आप निकाल सकते हो क्या, ओपी है ना, ओपी को क्या मान लो एक बार आप एक्स मान लो। तो राइट ट्रायंगल के अंदर ये हाइपोटेनियस हो गया ना, तो यानी कि एक्स का स्क्वायर क्या हो गया, सिक्स स्क्वायर प्लस में एट स्क्वायर यानी हंड्रेड। तो एक्स कितना आ गया बोलो, टेन। अब बच्चों से मिस्टेक हो जाती है कि इसका आंसर वो टेन टिक कर देंगे, लेकिन टेन नहीं बच्चों, टेन तो ये सिर्फ ओ से लेके पी आई है ना, बट अपने को तो बी से लेके पी निकालनी है। तो बी से लेके पी क्या होगी बोलो, ये सिक्स प्लस में एक्स नहीं होगी, ये सिक्स और ये एक्स दोनों ऐड करो तो सिक्स प्लस में टेन, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा, सिक्सटीन। बहुत आसान क्वेश्चन था, राइट ट्रायंगल लगाओ और आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। थर्टी सेकेंड क्वेश्चन में क्या कहता है, ये अच्छा क्वेश्चन है देखो, if two circles touch each other externally, अगर दो सर्कल एक दूसरे को बाहर से टच करते हैं, इसका मतलब बच्चों डायग्राम समझ लो, ये दो सर्कल एक दूसरे को कहाँ से टच कर रहे हैं, बाहर से, ऐसे टच कर रहे हैं। तो ये कहता है कितनी ऐसी टेंजेंट है जो इन दोनों सर्कल में कॉमन है, मतलब एक ऐसी टेंजेंट जो दोनों सर्कल की हो। तो देखो मैं आपको ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, ये जो रेड वाली टेंजेंट है बताओ ये दोनों सर्कल को टच कर रही है ना, एक कॉमन टेंजेंट होगी, इसको क्या बोलते हैं, कॉमन टेंजेंट बोलते हैं, ठीक है। ये रेड वाली जो टेंजेंट है ये भी इनकी कॉमन टेंजेंट है क्योंकि ये भी दोनों सर्कल को टच कर रही है। एक और एक बच्चों इस पॉइंट के ऊपर जो टेंजेंट होगी ये भी तो दोनों सर्कल को टच कर रही है, तो कितनी कॉमन टेंजेंट होगी बताओ, थ्री कॉमन टेंजेंट्स। तो अगर एग्जाम में लिखा जाए कि दो सर्कल एक्सटर्नली एक दूसरे को टच करते हैं तो कितनी कॉमन टेंजेंट होगी बच्चों, तीन कॉमन टेंजेंट होगी। अच्छा इसका एक एक्स्ट्रा पार्ट में और लिखवा देता हूँ आपको, एक्स्ट्रा क्वेश्चन। अगर एग्जाम में ये लिखा जाए कि दो सर्कल एक दूसरे को इंटरनली टच करते हैं, इंटरनली का मतलब एक सर्कल दूसरे सर्कल को टच करेगा बट अंदर से ऐसे, तो इनकी कॉमन टेंजेंट सिर्फ कितनी होगी, एक, ये वाली। तो इसमें क्या होगा, ओनली वन कॉमन टेंजेंट। कब, जब दोनों सर्कल एक दूसरे को टच कहाँ करते हैं, touch internally, if touch internally, तो कितनी कॉमन टेंजेंट होगी, एक। एक पॉइंट और सिर्फ लास्ट लिख लो, अगर दोनों सर्कल एक दूसरे को कट करते हैं दो पॉइंट पे ऐसे, एक दो पॉइंट पे कट कर गए, तो कितनी टेंजेंट होगी, दो कॉमन टेंजेंट होगी बच्चों, एक ये वाली और एक ये वाली। If they cut each other, अगर ये दोनों सर्कल क्या करते हैं एक दूसरे को बच्चों कट करते हैं, तो कितनी कॉमन टेंजेंट होगी, टू कॉमन टेंजेंट। तो मैंने ये तीन केस आपको बता दिए हैं, एग्जाम में इन तीनों में से कोई भी एक क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें क्या बोला गया है, CP and CQ are tangents to a circle with centre O। CP और CQ, तो मतलब कहाँ से ड्रॉ की गई होगी ये टेंजेंट बच्चों, सी पॉइंट से ड्रॉ की गई है, सिंपल सी बात है, तभी तो CP और CQ बनेगी ना, तभी तो ये CP और CQ आप ड्रॉ कर पाओगे। ये C पॉइंट है, ये P पॉइंट हो गया और ये Q पॉइंट हो गया, और सेंटर क्या है इसका, O। सेंटर भी हम ड्रॉ कर देते हैं। A R B is another tangent touching the circle at R. A R B कोई और टेंजेंट है, तो मैंने ऐसा क्वेश्चन आपको करवाया हुआ, देखो ये एक और टेंजेंट होगी ए R P, ये सर्कल को आर पे टच करती है। और सी पी की लेंथ कितनी दे रखी है बच्चों आपको? 11, सी से लेके पी मतलब ये लेंथ कितनी दे रखी है? 11। तो बताओ ये लेंथ अगर 11 है तो क्या सी से लेके क्यू भी 11 होगी क्या? क्योंकि दोनों लेंथ क्या होती है? इक्वल। और बी सी 7 दे रखी है, ये बच्चों क्या है? 7। तो आप मेरे को बता दो ये लेंथ कितनी होगी छोटी वाली ये, तो ये पूरी 11 में से 7 माइनस कर दो कितनी होगी? 4, यानी कि ये लेंथ बच्चों कितनी होगी? 4। अगर ये 4 है तो आप मेरे को बताओ ये भी तो 4 होगी, क्यों? क्योंकि ये बी एक्सटर्नल पॉइंट है और एक्सटर्नल पॉइंट से एक ये और एक ये जो दो टेंजेंट ड्रॉ की गई है बच्चों, इनकी लेंथ क्या होती है? इक्वल। तो आपसे ये बी आर पूछी है, आंसर कितना आ गया? 4। डायग्राम बना के आप इस क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर सकते हो। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है? पी क्यू और पी टी दो टेंजेंट है फ्रॉम ए पॉइंट पी। तो डायग्राम बनाओ आप, एक पॉइंट पी ले लो एक्सटीरियर के अंदर इस सर्कल के बाहर और वहां से दो टेंजेंट ड्रॉ कर दो, पी से लेके क्यू और पी से लेके टी, दो टेंजेंट ड्रॉ कर दिया आपने। और सेंटर ओ है P Q T, Q P T one twenty, Q P T मतलब इन दोनों टेंजेंट के बीच का एंगल कितना है? 120। तो क्यू ओ टी आपको बताना है, क्यू ओ टी ये सेंटर में ड्रॉ कर देता हूँ और ये क्या होगी? रेडियस होगी दोनों, ये 90 डिग्री का एंगल होता है। तो आप मेरे को बता दो बच्चों क्यू ओ टी कौन सा होगा? क्यू ओ टी मतलब ये पूरा एंगल होगा और आपको पता ही है इन दोनों एंगल का सम कितना होता है 120 और एंगल 1 का सम कितना होता है 180। तो एंगल 1 कितना आ जाएगा बोलो? 60 डिग्री आ जाएगा। और भी क्वेश्चन को सोल्व कर सकते थे आप। ये अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें ध्यान से देखना। इस फिगर के अंदर semi perimeter of triangle ABC, semi perimeter का मतलब क्या होता है बच्चों? जो पेरीमीटर होता है उसका हाफ। सेमी पेरीमीटर का मतलब का होता है कि इन तीनों साइड को ऐड कर दो, A B plus B C plus C A और उसका क्या कर दो हाफ। ये क्या होता है? सेमी पेरीमीटर होता है, ठीक है। ये पॉइंट है बी, ये पॉइंट है सी, ये पॉइंट है ए। तो इसका हाफ आपको 23 दे रखा है, तो आप मेरे को बताओ A B plus B C plus C A कितना आ गया? 46 आ गया। यानी कि इस पूरी ट्रायंगल का हम पेरीमीटर की बात करें तो वो कितना आ गया? 46 आ गया, ठीक है। इतना समझ गए आप। आपको निकालना क्या है? A F plus B D plus C E. देखो ध्यान से, ए से लेके एफ, बी से लेके डी ये वाली साइड और सी से लेके ई, मतलब इन तीनों साइड का आपको क्या निकालना है बच्चों? सम निकालना है। आप मुझे बताओ A B plus B C plus C A, ये तीनों साइड का सम 46 है। क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं क्या? देखना ध्यान से मेरी बात सुनना, मैं A F plus A E मतलब कि मैं इन छह के छह साइड को ऐड कर रहा हूँ। देखो 1 2 3 4 5 6, अगर इन छह की छह साइड को मैं ऐड कर दूं तो बताओ ये सारी ट्रायंगल की साइड बन जाएगी ना तीनों की तीनों। तो ए एफ प्लस में ए ई, फिर मैं कर रहा हूँ किसको, B F plus B D, मतलब बी से जो बी पॉइंट है ना उससे दो टेंजेंट ड्रॉ की गई है, बी डी और बी एफ, मैं इनको ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। इसी तरह से सी पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ की गई है, एक तो सी से लेके डी और एक बच्चों क्या सी से लेके ई। तो आप मेरे को बताओ ये इन सारी साइड का सम भी तो 46 है ना, क्यों? क्योंकि ये सब कुछ इन्होंने छह साइड ने मिला के पूरी तीन साइड नहीं बना दी ट्रायंगल की, है ना। ये ऐसा मैंने क्यों किया?
A F plus A E, देखो ए एफ और ए ई इक्वल है क्या? आप मेरे को बस ये बता दो, ए एफ और ए ई इक्वल है क्या? क्योंकि एक्सटीरियर पॉइंट ए से जो दो टेंजेंट ड्रॉ की जाती है सर्कल के ऊपर, उन दोनों की लेंथ बच्चों क्या होती है? इक्वल होती है, होती है ना। मुझे क्वेश्चन में सिर्फ ए एफ चाहिए, तो मैं ए एफ और ए ई को क्या ट्वाइस ऑफ ए एफ लिख दूं क्या? क्योंकि अगर ये नंबर और ये नंबर बच्चों इक्वल है तो इनके दोनों के सम को मैं टू एक्स लिख सकता हूँ ना। यानी कि अगर ए एफ और ए ई इक्वल है तो मैं ए एफ प्लस ए ई को ए एफ का डबल लिख दूं। अगर मान लो ये भी फोर है, ये भी फोर है, तो दोनों को ऐड करके एट लिखने के बजाय मैं फोर का डबल लिख सकता हूँ ना। ये हो गया है ना। ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि मुझे ए एफ चाहिए। ऐसे बी डी देखना, ऐसे बी एफ और बी डी इक्वल है ना, बी पॉइंट से जो दो टेंजेंट ड्रॉ की गई है बच्चों उनकी लेंथ क्या है? इक्वल। तो बी एफ और बी डी इक्वल है तो मैं इन दोनों के सम को ट्वाइस ऑफ बी डी लिख दूं। ऐसे ही आप समझ गए, इन दोनों के सम को मैं ट्वाइस ऑफ क्या लिखूंगा? सी ई लिखूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे सी ई चाहिए। इक्वल टू फोर्टी सिक्स। बस क्वेश्चन खत्म। टू यहाँ से क्या है, कॉमन ले लो, A F plus B D plus C E किसके इक्वल आ गया? फोर्टी सिक्स। ये टू नीचे शिफ्ट कर दो तो A F plus B D plus C E equal to बच्चों फोर्टी सिक्स बाई टू, यानी कि कितना आंसर आ गया? ट्वेंटी थ्री। तो इसका मतलब जो आपको क्वेश्चन में सेमी पेरीमीटर दे रखा था ना, हमेशा बच्चों याद रखना इसका आंसर वही आंसर आएगा, ठीक है। अगर ये सेमी पेरीमीटर ट्वेंटी थ्री की जगह फोर्टी दे देते तो अपने क्वेश्चन का आंसर क्या आता? फोर्टी। आगे से इस क्वेश्चन को सोल्व करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट इसका रिजल्ट याद रखना, ठीक है। ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कहते हैं देखो, इस फिगर में दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल है, एक की रेडियस ए है, एक की रेडियस बी है, और ए बी से बड़ी है, ए बड़ी है मतलब ये जो छोटे वाली रेडियस है ना बच्चों, ये ये तो क्या होगी? बी, और जो ये बड़े वाली रेडियस आपको दिख रही है ओ से लेके ए, ये क्या है? ए, ठीक है, ये होगी। और आपको ये बतानी है लेंथ ऑफ ए बी, वही जो बड़े सर्कल की क्या है कॉर्ड और छोटे सर्कल की क्या है टेंजेंट। तो आप ये एक्स निकाल लें, एक्स की वैल्यू क्या होगी बताओ, ये नाइन्टी डिग्री है, तो ए स्क्वायर किसके इक्वल होता है बच्चों? ए स्क्वायर होता है एक्स स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई बताओ, यहाँ से A square minus B square का रूट आ गई क्या, आ गई ना एक्स की वैल्यू। सो ए बी क्या आएगी फिर बताओ, ए बी क्या होती है? ट्वाइस ऑफ एक्स होती है, यानी ये एक्स है तो ये भी एक्स है डबल, तो टू इंटू क्या आ जाएगा आंसर अपना, root of A square minus B square. Option number क्या आ गया, डी आ गया। थर्टी सेवन में देख लो क्या बोला गया है, the diameter of a circle, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है उस सर्कल का डायमीटर बताओ जिसका एरिया इक्वल है किसके, to the sum of the areas of two circles of radii this and this. इसका मतलब ये है बच्चों, मैं आपको डायग्राम बना के दिखाता हूँ। ये दो सर्कल है, एक की रेडियस कितनी है नाइन और एक की रेडियस कितनी है बच्चों फोर्टी। आपसे कहा गया है उस सर्कल का डायमीटर बनाओ, ये बहुत बड़ा सर्कल है ब्लैक वाला, इस सर्कल का डायमीटर बताओ, जिसका जो एरिया है ना, इसका ये जो एरिया है बच्चों पूरा, ये इन दोनों सर्कल के एरिया के सम के इक्वल है। आप समझ गए? इसका एरिया बता दो मेरे को, इसका छोटे सर्कल का एरिया, इस छोटे वाले सर्कल का एरिया। एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू मत पुट करना, ठीक है, इंटू नाइन का स्क्वायर यानी eighty one, eighty one pi हो गया। इसका एरिया बता दो मेरे को अब, पाई आर स्क्वायर होता है तो यानी कि पाई इंटू फोर्टी का स्क्वायर सिक्सटीन हंड्रेड पाई हो गया। तो इस सर्कल का एरिया पता है क्या होगा? इस सर्कल का एरिया, बड़े वाले सर्कल का area, area of larger circle, मैं इस ब्लैक वाले सर्कल की बात कर रहा हूँ, ठीक है, वो भी क्या होता है? पाई आर स्क्वायर होता है। और एरिया है कितना बताओ? इन दोनों छोटे वाले एरिया का सम है ये, यानी कि ये सिक्सटीन हंड्रेड है, तो eighty one pi plus sixteen hundred pi, तो यानी कि ये कितना आ गया? सिक्सटीन हंड्रेड एटी वन पाई आ गया। पाई से पाई काट दो, आर स्क्वायर कितना आ गया बच्चों? वन सिक्स एट वन, और ये one six eight one eight forty one का स्क्वायर होता है, इसको हमेशा याद रखो, है ना। तो आर कितनी आएगी? फोर्टी वन। आर कितनी आएगी बच्चों? Forty one. Thirty eight question देख लो। <clears throat> आपको द लेंथ ऑफ टेंजेंट बतानी है, drawn from a point eight centimetre away from the centre to a circle of radius six. तो यानी कि ये कहा गया है कि एक पॉइंट है एक्सटीरियर में, ये पॉइंट है पी, ये कितना है? एट सेंटीमीटर अवे है फ्रॉम द सेंटर, यानी कि सेंटर से इसकी डिस्टेंस कितनी है बच्चों? एट सेंटीमीटर, और रेडियस कितनी है बोलो? ये रेडियस है सिक्स सेंटीमीटर। आपको बतानी क्या है? लेंथ ऑफ टेंजेंट, यानी कि ये पीटी बतानी है, बता देंगे पीटी, इसको क्या मान लो एक्स, तो बोलो ये 90 डिग्री है तो ये साइड क्या होगी? हाइपोटेन्यूज, तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल होता है बच्चों एक्स स्क्वायर प्लस में six square, sixty four minus thirty six equal to x square, x square आ गया कितना? ट्वेंटी एट, तो एक्स कितना आ जाएगा बच्चों? ट्वेंटी एट का स्क्वायर रूट, और ट्वेंटी एट को क्या लिख सकते हो? फोर इंटू सेवन, फोर का स्क्वायर रूट होता है टू, टू रूट सेवन, अपने क्वेश्चन का आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। If the angle between two radii of a circle is one thirty, देखो आप डायग्राम बनाओ, ये कहता है दो ऐसी रेडियस बनाओ, एक ये वाली रेडियस ओ से लेके ए, एक ये वाली रेडियस ओ से लेके बी, इन दोनों रेडियस के बीच का एंगल कितना है बच्चों? 130 डिग्री दे रखा है। तो आपसे कहा गया है कि इन दोनों रेडियस के ऊपर then the angle between the tangents at the ends of these two radii, मतलब इन दोनों रेडियाई के जो एंड पॉइंट है ना, ये ए और बी, इनके ऊपर जो टेंजेंट आप ड्रॉ करोगे ना बच्चों, ये वाली दो टेंजेंट, इनके बीच का एंगल कितना होगा, मतलब ये वाला एंगल, मैं बार बार आपको बताता हूँ, ये एंगल 90 होगा, ये 90 होगा, तो इसका और इसका सम कितना होता है हमेशा बच्चों 180, ये एंगल 1 मान लो, तो एंगल 1 प्लस 130 180 हो गया, तो एंगल 1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी 50 डिग्री। ओवरऑल क्वेश्चन था ये तो, है ना, 50 डिग्री इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 40 देखो, ये बिल्कुल आसान है। A line intersecting a circle in two points is called, जो लाइन एक सर्कल को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है उस लाइन को क्या बोलते हैं? सीकेंट बोलते हैं ना। लाइन, ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, और एक ऐसी लाइन आप ड्रॉ कर दो जो सर्कल को दो अलग अलग पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है, ये लाइन है बच्चों, इस लाइन का नाम क्या होता है? सीकेंट होता है। तो ये मैंने सारे 40 के 40 क्वेश्चन आपको सर्कल चैप्टर के करवा दिए सोल्व।